Friends, welcome to my channel Mahila Toofan. दोस्तों, आज की मेरी वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग और यूजफुल होने वाली, क्योंकि आज की मैं वीडियो में बात करने वाली हूँ कि कौन सी ऐसी दस बातों का ध्यान रखना है, टेन टिप्स का, जिससे कि आप बहुत ही ज़्यादा smart और stylish दिखोगे। क्योंकि आजकल कोई भी करियर हो उसमें भी stylish दिखना, smart दिखना आपके लिए बहुत ज़रूरी हो जाता है। या लाइफ पार्टनर भी कोई चूज़ करता है तो उसमें भी वो चाहता है कि पार्टनर ऐसा हो जो stylish हो, फैशनेबल हो और मेरे साथ कदम से कदम मिलाकर चले, कहीं हम साथ जाएं तो कोई कहे वाह क्या जोड़ी है। तो इसलिए भी stylish दिखना बहुत ज़रूरी हो जाता है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि आप ओवर मेकअप कर लो, स्टाइल का मेकअप से बहुत ज़्यादा लेना देना नहीं है। तो stylish हम कैसे दिखें simple रह के भी, तो चलिए आज की वीडियो में हम शुरू करते हैं, बात करते हैं कि stylish Kaise bane, कैसे दिखें। फर्स्ट पॉइंट है simple रहें, दिखावा ना करें। ऐसा होता है कि जब हम पार्टी में जाते हैं तो बहुत बन ठन के जाते हैं और बहुत stylish दिखते हैं, बहुत अच्छे दिखते हैं। लेकिन अगर कोई विदाउट मेकअप घर पे देख ले तो बहुत भद्दे दिखते हैं, मतलब अच्छे नहीं दिखते हैं। तो नहीं, अगर घर पे भी आपको कोई देखे, कोई आपके दोस्त आए घर पे देखें, तो आप घर पे भी आपका लुक गुड लुकिंग होना चाहिए, stylish दिखना चाहिए। तो कौन सी बातों का आपको ध्यान रखना है, तो फर्स्ट है कि फेस क्लीन होना चाहिए आपका। इसके लिए आप सुबह दूध, कच्चा दूध से फेस वॉश करो, हल्दी उसमें मिला के, और नींबू पानी पियो, वो चेहरे की स्किन के लिए बहुत अच्छा होता है अगर कोई साइड इफ़ेक्ट बीमारी वगैरह नहीं है तो। और आपको घर पे भी रहना तो ये नहीं सोचना है कि लिपस्टिक बहुत ज़्यादा मेकअप हो जाता है, नहीं, आपको लाइट लिपस्टिक या लिप बाम का यूज ज़रूर करना है, घर पे हो तब भी। और आपकी बॉडी से कभी भी दुर्गंध, पसीने की बदबू ना आए, आप हमें हमेशा फ्रेश रहो। इसके लिए ज़रूरी है कि आप सेंट लगाया करो, एक सेंट चूज करो या हमेशा फ्रेश रहो। और छोटे-छोटे इयरिंग पहनो, बहुत हैवी पहनने की ज़रूरत नहीं है। आपके stylish लुक के लिए ये भी बहुत ध्यान रखो, घर पे भी पहन सकते हो। नेल्स का प्रॉपर ध्यान रखना है, ख्याल रखना है, नेल क्लीन होना चाहिए, प्रॉपर होना चाहिए, साफ़ होना चाहिए, क्योंकि इससे भी आपकी पर्सनालिटी में चार चांद लगते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट रोल अदा करता है। फिर बालों का ख्याल रखें, ट्रिम हो, रफ ना हो, दो मुँहे ना हो और बेजान बाल ना हो, रूखे सूखे ना हो। तो बालों, बाल भी जो है खूबसूरती के लिए बहुत मायने रखती है। और घर पे भी रहो तो खुले मत रखो या बाहर जाओ तो, क्योंकि उससे बाल बहुत गंदे हो जाते हैं, टूटते हैं, बेजान हो जाते हैं, रफ हो जाते हैं। तो इजी हेयर स्टाइल रखें और पूरे दिन खुले बाल ना रखें, अगर रख पाएँ तो उसको मेंटेन करना बहुत ज़रूरी हो जाता है।
अपर लिप का भी ख्याल रखें, ये भी बहुत ज़रूरी है। तो इन सभी बातों को आपको ध्यान रखना है, आप घर पे हो या कहीं भी हो तो ये सारी चीज़ें आप मेंटेन रखो। अब है कि घर पे आपको पहनना क्या है, तो आप नाइटी या कुछ भी मत पहनो। जैसे आप अभी गर्मी का मौसम है तो कुर्ती पहने, कॉटन कुर्ती, लूज पैंट पहने या शॉर्ट कुर्ती में लॉन्ग स्कर्ट पहने कॉटन, तो इस तरह से, या प्लाजो पहने। तो घर में भी आपको नाइटी नहीं, मतलब ऐसे ही कपड़े पहनना है कि कोई देख भी ले तो आपको अच्छा लगे, मतलब बुरा फील ना हो, तो इस तरह से आपको रहना है। सेकंड पॉइंट क्या है जो आपको stylish बनाता है, तो आप वाइट ड्रेस पहनो। अगर आप घर से बाहर निकल रहे हो या आपका रंग थोड़ा सांवला है या ऐसे भी वाइट ड्रेस जो होता है ना रॉयल लुक देता है, तो वाइट ड्रेस आप ज़रूर एक दो आपके पास होना चाहिए। थर्ड है कि stylish लुक होना है तो सनग्लासेस का आप यूज करो। अभी गर्मी का मौसम है तो इस मौसम में तो सनग्लासेस जो चार चांद लगाते हैं आपकी खूबसूरती को, स्मार्टनेस को और आपके लुक को और stylish बनाते हैं, तो ये भी आप पहन सकते हो। पॉइंट्स में मैं सजेस्ट करूँगी कि वॉच, रिस्ट वॉच भी आप ज़रूर पहनो। फाइव पॉइंट्स में है कि एज के अकॉर्डिंग कपड़े पहनो। ऐसा नहीं है कि आपका एज कुछ और है, आप जीन्स टॉप पहन रहे हो जो आप पे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता, आप हेल्दी बहुत ज़्यादा हो या कुछ भी, मतलब कपड़े ऐसा पहनो जो पहले खुद को देखो कि आप कैसे हो, आपकी हाइट कैसी है, आप कैसे पतले हो कि हेल्दी हो, उस हिसाब से आपको और एज के हिसाब से भी आपको कपड़े पहनना चाहिए। ऐसा नहीं है कि हमारा एज बहुत ज़्यादा हो रहा है और हम सोचेंगे कि सोलह साल की मतलब बहुत खूबसूरत टीनेजर लड़की लगे, तो ऐसा पॉसिबल नहीं होता है। तो हम जिस एज में हैं उसी एज में हमको अपने आप को समझना है और उसी के अकॉर्डिंग हमें ड्रेस पहनना है। जैसे कि हम उस एज में भी क्या हम स्मार्ट मदर नहीं बन सकते हैं? स्मार्ट मतलब अपना एज में आप जो भी हो स्मार्ट वाइफ भी बन सकती हो। तो इस तरह से आपको ड्रेस पहनना चाहिए, किसी और को देख के नहीं। तो अब मैं बात करूंगी चूड़ीदार जीन्स से ना पहने। टीनेजर गर्ल्स हैं तो चूड़ीदार जीन्स फैशन में अब नहीं है, उसकी जगह पे आप एंकल लेंथ जीन्स पहन सकती हैं। और ट्रेंड के कपड़े एक दो ज़रूर पहन लें, क्योंकि ऐसा होता है ना कि जब आप सास बनोगी या आपका जब एज हो जाएगा उस समय अगर आपकी बेटी या बेटी तो चलो चलेगा, लेकिन अगर बहू stylish मिल गई और वो अगर छोटे कपड़े पहनी या जीन्स वगैरह तो आपको बहुत ज़्यादा जलन होगी। तो इसलिए आप अभी से अपनी लाइफ जी लो ताकि उस समय आप कंफर्टेबल रहोगे। ये हंसने का थोड़ा सा है लेकिन ये चीज़ सही है। तो आप एक दो ट्रेंड के कपड़े भी ज़रूर पहन लो। सिक्स पॉइंट्स है कि टॉप अगर लूज पहनो तो जीन्स से फिट होना चाहिए, अगर जीन्स लूज हो तो टॉप फिट होना चाहिए। और ब्लैक जीन्स पहने और प्लेन जीन्स भी आप ले सकते हो, उसमें उसकी प्राइस भी कम होती है।
और अगर आप बेली फिट है या हाइट कम है तो हाईवे जीन्स भी ट्राई कर सकते हो। और हाईवे जीन्स में आप जब भी टॉप पहनो तो उस तरह का टॉप पहनो जिस जो आप इन करके पहन सकते हो। सेवन पॉइंट्स थोड़ा डिफरेंट है, थोड़ा सा अलग है। इसमें मैं बात करूँगी कि आपके दांत मोतियों जैसे दांत होने चाहिए और पसीने, बदबू, ये सब चीज़ चीज़ों से तो आपकी मतलब पर्सनल हाइजीनिक का तो आपका ध्यान रखना ही है। आ, लेकिन दांत विशेष कर ध्यान रखना है क्योंकि जब आप भी आप हंसते हो ना तो मोतियों जैसे दांत चमकते हैं तो आपकी पर्सनालिटी में, खूबसूरती में, स्टाइलिस्ट में मतलब कि चार चांद लग जाते हैं। आप स्टाइलिश के साथ साथ स्मार्ट और खूबसूरत भी दिखने लगते हो, आपकी लुकिंग मतलब बहुत गुड लुकिंग दिखते हो, औसम लगते हो। तो ऐसे में दांतों का केयर करना बहुत ज़रूरी है। तो दो टाइम आप ब्रश करो और मैं रिकमेंड करूँगी कि आप डाबर लाल दंतमंजन का जो पाउडर होता है, रियल में उससे दांत बहुत क्लीन होता है। या घर में हो तो दो चार तुलसी के पत्ते ले लो और उसमें मेथी दाना को पीस कर और कोलगेट में मिलाकर उससे आप दांत साफ़ करो, उंगली से चाहे ब्रश करो सप्ताह में एक बार। इससे क्या होता है, जो भी पीले दांत है या दांत में चमक नहीं है तो चमक आ जाती है। ये मैं भी करती हूँ इसलिए बोल रही हूँ, इसमें रियलिटी है, अच्छा होता है। और जो तुलसी का पत्ता होता है उसे मुंह की बदबू भी दूर हो जाती है। एक्स्ट्रा आपको माउथ वॉश करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। या कुछ भी पुदीने का पत्ता भी चबा सकते हो अगर घर में है तो। ये सारी चीज़ें माउथ वॉश के लिए बहुत अच्छा होता है। माउथ से बदबू आती है तो बहुत बुरा लगता है। कोई सामने वाला है तो तो मतलब कि पेप्सोडेंट की प्रचार में तो दिखाता है कि सांसें बहुत अच्छी होती हैं या फ्रेशनेस के लिए बहुत सारी चीज़ें दिखाई जाती हैं, लेकिन रियल में आपको अगर मुंह से बदबू ना आए तो तुलसी पत्ता और पुदीने का पत्ता बहुत काम की चीज़ है, ध्यान रखना। एट पॉइंट्स है, स्माइल रखें बात करते समय, या जब भी किसी से पहली बार मिले या जब भी मिलें तो स्माइल रखें चेहरे पे, क्योंकि एक बात तो आप भी मानते होगे ना कि आप बहुत खूबसूरत हो, गुड लुकिंग हो, बहुत स्मार्ट हो, चेहरे का नाक नक्शा भी बहुत सही है, आंखें भी बहुत खूबसूरत है, लेकिन अगर आपके चेहरे पे स्माइल नहीं है, मायूसी है, उदासी है या बहुत आप मायूस रहते हो तो आपसे कोई मिलना नहीं चाहेगा और आपकी सारी खूबसूरती छूमंतर हो जाएगी। आपने बहुत अच्छे फैशनेबल कपड़े पहने हैं, बहुत अच्छा मेकअप किया है, लेकिन चेहरे पे स्माइल नहीं है तो सब धरा का धरा रह जाता है। और अगर आप नॉर्मल हो, मतलब सिंपल ही हो, लेकिन अगर चेहरे पे स्माइल है तो खूबसूरती में चार चांद लग जाती है। तो कोशिश करो कि चेहरे पे स्माइल रखो, चाहे आपकी परिस्थितियाँ कुछ भी हो, स्थितियों का सिचुएशन का क्या है, पल पल में हमारा माइंड चेंज होता है, कभी हम दुखी होते हैं, कभी खुश होते हैं। तो हमें कोशिश करना चाहिए कि हमारी पर्सनल लाइफ में कुछ भी चल रहा हो, स्थिति बहुत अंदर से बद से बदतर हो, बहुत दुखी हो, फिर भी जब हम भी हम किसी से मिले या जॉब में जाएं तो चेहरे पे स्माइल रखें, ये बहुत ज़रूरी है। एक्टिंग करना ही इसे कह लें, लेकिन आप ऐसा ज़रूर करें अगर चाहते हैं stylish दिखना, हमेशा stylish और गुड लुकिंग दिखना। तो नाइन पॉइंट्स है कि खुद को फिट और स्वस्थ रखें, जो कि आजकल के टीनेजर लड़के लड़कियां कोई भी नहीं खुद पे केयर करता है। आपको फिट रहना है, फिट रहने के लिए सुबह उठना है, एक्सरसाइज करना है और गर्म पानी पीना बहुत ज़रूरी है। अगर आप हेल्दी हो तो उससे क्या होता है, खाना भी पचता है और आपका हेल्थ ठीक रहता है, भूख भी लगती है। और पतले दुबले हो तो कोई दिक्कत नहीं है, आप घी का यूज़ ज़रूर करो। मतलब घी पका कर नहीं, उसे आप रोटी में ऐसे ही लगा के या दाल में डाल के खा सकते हो, उससे कैल्शियम की कमी दूर होती है। और जो दुबले पतले हैं उनके लिए मैं बोल रही हूँ, केला खाया करो, किशमिश खाया करो, फुला के हरा मूंग दाल खाया करो, ये सारी चीज़ें बहुत ज़रूरी हैं। बादाम खाया करो। और जो लोग हेल्दी हैं वो एक्सरसाइज करें, जूस ज़्यादा पिएं और अपने आप को फिट रखने की कोशिश करें, योगा करें, जो भी मतलब फिट रखें, क्योंकि अगर stylish दिखना है तो फिट रहना बहुत ज़रूरी है। गर्ल्स के लिए तो जीरो फिगर बहुत मायने रखता है। वैसे आप हेल्दी में भी smart लग सकते हो आप, लेकिन कोशिश करनी चाहिए कि आप फिट रहो। नाइन पॉइंट्स है कि पॉजिटिव एनर्जी रखें। अगर आपके अंदर पॉजिटिव एनर्जी नहीं है, हमेशा नेगेटिव बातें सोचते हो कि आपकी नाक बहुत छोटी है, आंखें बहुत धंसी हुई हैं या गाल बहुत पिचके हुए हैं और ओंठ बहुत पतले हैं या दांत बहुत छोटे हैं, बाल लंबे नहीं हैं, क्योंकि ऐसा अक्सर होता है ना गर्ल्स में, क्या सभी में, कि जो चीज़ें हमारे पास हैं उसकी हम कद्र नहीं करते हैं और जो चीज़ें नहीं हैं उसके लिए हम रोते रहते हैं कि काश मेरे भी लंबे बाल होते, काजोल जैसी आंखें होती, रानी मुखर्जी के जैसे स्माइल होती, या बहुत सारी चीज़ें। तो जो चीज़ नहीं है उसका रोना हमें छोड़ देना है और जो चीज़ हमारे पास है उसकी हमें वैल्यू करनी है, कद्र करनी है। ये होती है पॉजिटिव एनर्जी। तो आप अपने आप को लेके जो क्वालिटी आपके अंदर नहीं है, जैसे एक मछली है उसकी क्वालिटी है पानी में तैरने की, अब वो आसमान में पंछी से कंपेयर करे तो वो कभी खुश नहीं रह पाएगी। तो एक बात याद रखना कि हर पर्सन में, हर व्यक्ति में, हर लड़की में कोई ना कोई गुण ज़रूर होता है। तो अपनी क्वालिटी गुण को ढूंढो और पॉजिटिव एनर्जी से भरे रहो कि मैं जैसी हूँ बहुत अच्छी हूँ, बहुत खुश हूँ, बहुत हैप्पी हूँ और जो भी हालात हैं ठीक हो जाएंगे, धैर्य रखो और मेहनत करते रहो। एक दिन आपको वो सब कुछ मिलेगा जो आप चाहती हो, चाहे आपके नाक नक्शे कैसे भी हों। तो पॉजिटिव एनर्जी रखो। आज की video में बस इतना ही। video अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें। Thanks for watching. जय हिंद, जय भारत।